Hello everyone, welcome to all of you in exam guru दोस्तो इस वीडियो में हम लोग Air Force Y Group exam 2023 के लिए AStatic GK का एक important session लेने वाले हैं Air Force Y Group exam में GK में सबसे ज़्यादा questions आपके AStatic parts नहीं पूछे आते हैं तो एह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा important है जिनका भी paper 18 January से start हो रहा है आप सभी लोग इस वीडियो को लाज तक जरूर देखें इसके अलावा दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारे टेलिग्राम चैनल को जॉइन नहीं किया है तो टेलिग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के description box से मिल जाएगा उसे आप सभी लोग जॉइन कर लें चले दोस्तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो आज का हमारा topic रहने वाला है first in India आपके exam में इस topic से लगभग सारे shift में एक से दो question देखने को मिलेगा तो आप सभी लोग इस वीडियो को लाज तक देखते जाएए सबसे पहला question है कि सोतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन बने थी दोस्तो अगर बात की जा रही हो सोतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल की तब आपका correct answer होगा Lord Mount Waiten वही अगर आप से एक्जाम में पूछा जा कि सोतंत्र भारत के पहले भारतिये गवर्नर जनरल कौन है तब आपका correct answer होगा C. राज गोपाला चारी और दोस्तो एक दोनों ही question already Air Force Y Group एक्जाम में पूछा जा चुका है यहाँ पर first in India topic से related जितने भी questions अभी तक आपके एक्जाम में आ चुके हैं वो मैं आपको यहाँ पर बता दे चलूँगा तो उन questions को तो आप खास तोर पर ध्यान दे कर पढ़ना क्यूंकि वे question फिर से इस वार भी एक्जाम में जरूर रिपीट होगी इसके बाद देखो third number question है कि प्रथम commander in chief कौन थे भारत के तो correct answer है दोस्तो के एम जनरल करियपपा इसके बाद अगला question प्रथम field marsal कौन थे यह question भी दोस्तो आपके एक्जाम में आ लेड़ी रिपीट हो चुका है भारत के पहले field marsal थे मौनिक सा फिफ्थ नमर question है कि प्रथम air marsal कौन थे तो दोस्तो भारत के प्रथम air marsal थे अर्जुन सिंग फिफ्थ नमर question प्रथम अंतरिश यातरी का नाम बताईए तो correct answer है दोस्तो जो पहले भारतिये थे जो अंतरिश में आतरा किये थे राकेस सर्मा एक question आपके कोष्टगार के एक्जाम में पहले पूछा जा चुका है इसके बाद अगला question है 7 number पहले ICS यानि की Indian Civil Servant कौन बने थे correct answer है दोस्तो सतेंद्र नार्ट टैगोर एक question 2022 में ही air force by group एक्जाम में पूछा गया है आठमा नंबर question है कि इंगलिस चैनल पार्क करने वाली प्रथम महिला कौन थी? correct answer है दोस्तो आर्टी सा एक question 2018 में जब पहली बार online examination कंड़क्ट हुआ था तब पूछा गया था इसके बाद अगला question है question number 9 नोबेल पूरसकार पाने वाले प्रथम ब्यक्ति कौन है? दोस्तो नोबेल पूरसकार 1913 में मिला था रविद्ना टैगोर को उनकी कृती गितांजली के लिए इसके बाद अगला question है question number 10 question number 10 है कि भारतिये राष्ट्रे कॉंग्लेस यानि कि इंडियन नेशनल कॉंग्रेस के पहले अध्याच कौन बने थी? correct answer है question number 11 भारत में प्रथम महिला राजपाल कौन बनी थी? correct answer है दोस्तो सरोजनी राइडू जो की उपी की राजपाल बनी थी? question number 12 है कि प्रथम लोकसवा अध्याच कौन है? तो दोस्तो भारत के पहले लोकसवा अध्याच बने है जीवी मावलंकर 13th number question है कि भारत के पहले उपरदान मंत्री यानि कि वाइस प्राइम मिनिस्टर कौन बने थी? दोस्तो इनका नाम है सरदार बल्लब भाई पटेल इसके अलावा दोस्तो हमारे जो ग्रीम मंत्री बने थे भारत के पहले वे भी थे सरदार बल्लब भाई पटेल ही फिर इसके बाद question number 14 है कि भारत के प्रथम मुख चुनाव आयुकत कौन बने थी? correct answer है दोस्तो सुकुमार सेन और यहां पर दोस्तो अगर मैं question number 11 से लेकर 14 तक की बात करूँ तो यह सारे के सारे questions 2021 और 2022 दोनों ही साल अलग लग सीटों में पूछे आ चुके हैं अगर आपको एकीन नहों तो आप एक वार प्रिवेस एर का analysis यूटूब पर उठा कर देख लेना इसके बाद अगला question देखें क्या है? question number 15 भारत की प्रथम महिला IPS अधिकारी कौन बनी थी? तो correct answer है इस question का कीरन वेदी 16 question है दोस्तों की प्रथम महिला सासक कौन बनी थी? दोस्तों भारत में पहली महिला सासक बनी थी रजय सुल्तान हालाकि बहुत जादा दिनों तक या सासन कर नहीं पाई थी इनका मडर कर दिया गया था और फिर इसके बाद किसी दूसरे व्यक्ति ने सासन को अपने हाथ में ले लिया था इसके बाद अगला question है 17 नमबर भारत रत्न प्राप्त करने वाले प्रथम विदेसी व्यक्ति कौन है? तो correct answer है दोस्तों खान अब्दुल गफार खान question number 18 है कि सांती के लिए नोवेल पुरसकार सस्तमानित प्रथम भारतिये नागरिक का नाम दोस्तों Mother Teresa को सांती के लिए भारत की तरफ से पहला नोवेल पुरसकार दिया गया वे पहली भारतिये थी इसके बाद अगला question है दोस्तो question number 19 and 20 दोनों ही question अलड़ी एकजाम में पुछाया चुका है 19th question है कि भारत की पहली Miss World कौन वनी थी? यह वनी थी दोस्तो 1966 में रिता फारिया और प्रथम Miss Universe कौन सी भारतिये वनी थी? तो correct answer है दोस्तो सुस्मिता सेन इसके बाद अगला question है आपर देखिए question number 21 है कि केंद्रिय मंत्री मंडल में प्रथम महिला अधिकारी तो देखिए केंद्रिय मंत्री मंडल में जो पहली महिला गई थी इनका नाम था राजकुमारी अमृत कौर इसके बाद question number 22 और 23 यह दोनों question भी already air force exam में repeat हो चुका है भारत में किसी राज्य में प्रथम महिला मुख्यमंद्री कौन बनी थी तो यह बनी थी दोस्तो सुचेता क्रिपलानी जो की UP की मुख्यमंद्री बनी थी और यह question बहुत वार exam में repeat हुआ है इसे आप लोग बहुत ध्यान से समझ लेना इसके बाद अगला question है दोस्तो की सर्वोच न्याले की प्रथम महिला अध्यच कौन बनी है correct answer है दोस्तो मीरा साहव फातीमा वीवी इसके बाद अगला question है 24 नंबर दोस्तो अमरीकी कॉंग्रेस का सदस्य बनने वाला पहला भारती है दिलिप्सिनी संड 26 नंबर question है कि electronic voting machine का परयोग करने वाला पहला भारती ये राज्य कौन सा है दोस्तो electronic voting machine यानि की EBM का यूज करने वाला first Indian state बना था केरल राज्य इसके बाद देखिए अगला तीनों question फिर से air force में already repeat हो चुगा है भारत के पहली बोलती film कौन सी है तो यह है दोस्तो आला मारा जो की 1931 में release हुई थी 28 नंबर question है कि प्रथम मुस्लिम राटपती कौन है दोस्तो भारत में पहले मुस्लिम राटपती बने थे डॉक्टर जाकीर हुसेन एक question 2020 के exam में पूछा गया था जिसका आपका final result जारी नहीं किया गया यानि कि जो 2021 में जाका आपका paper हुआ था जुलाई में इसके बाद question number 29 है कि इसके बाद अगला question प्रथम ग्रीह मंत्री कौन बने थे भारत में दोस्तो भारत के पहले ग्रीह मंत्री बने थे सरदार बल्लवाई पटेल वीडिएो में आगे बनने से पहले दोस्तो एक छोटी सी इंफर्मेशन है आप सभी के लिए अगर अभी तक भी आपका Air Force Y Group exam को लेकर GK तयार नहीं हुआ है तो last moment पर आप इस e-book से revision कर सकते हो इसमें total 40 pages है और अगर 40 pages को आप पढ़ लेते हो तो maximum question आपके exam में इसी e-book से पूछे जाएंगी इसी e-book के साथ मैं आपको current fs का PDF भी दे दूँगा पलस एक 10,000 का SSC का GK का PDF है जिसमें भी आपके history, geography, quality, science and aesthetic GK topic wise include दिये गए हैं इस e-book को अगर आप purchase करना चाहते हो तो आप मुझे whatsapp पर message कर देना 9430042848 यह मेरा whatsapp number है मैंने अपना whatsapp number इसी वीडियो के description box में भी दे रखा है चलिए दोस्तो आगे बारते हैं देखते हैं अपना आगला question next question है question number 31 भारत के प्रथम वायू सेना अध्याच कौन बने थे इनका नाम है दोस्तो एयर मार्सल एस्मुखर जी इसके बाद आगला question है 32 number भारत में प्रथम जल्द सेना अध्याच कौन बने थे correct answer है दोस्तो वायस एड्मिरल आर्डी कटारी इसके बाद अगला question है 33 number भारत में प्रथम पर्मानू रियक्टर कौन सा था तो इस question का correct answer है दोस्तो अपसरा जो कि ट्रामबे में बनाय गया था अब जहां तक मुझे याद है दोस्तो पिछले exam में question इस प्रगा से पूछा गया था कि भारत का जो प्रथम पर्मानू रियक्टर है अपसराव उसका निर्मान कहां पर हुआ है फिर कहां पर स्थापित है तब आपका correct answer ट्रामबे दिया गया था इसलिए मैंने हापर hint में आपके plus का नाम भी add कर दिया है फिर इसके वाद है question number 34 एक question भी दोस्तो सायद मेरे ख्याल से 2019 या 20 के एक जाम में पूछा गया था प्रथम परंबीर चक्र प्राप्त करता कौन है तो correct answer होगा इस question का major सोमनात सर्मा 35 number question है कि भारत की प्रथम मिसाइल क्या है दोस्तो भारत की पहली मिसाइल का नाम है प्रीतिवी 36 number question है कि भारत में अस्थापीद प्रथम परमानुकेंदर कहां पर है दोस्तो या आपका है तारापूर परमानुकेंदर नेक्स्ट question number 37 नोबेल पुरसकार से समानित प्रथम बैग्यानिक कौन है दोस्तो सन 1932 में सीवी रमन को नोबेल पुरसकार दिया गया था भौतिकी के लिए इसके बाद अगला question है 38 number सर्वोच नियाले के प्रथम मुख्य नयदीस कौन है या question भी दोस्तो आपके एरफोर्स वाई गूरूप एक्जाम में एंड कोश्टगार के एक्जाम में अल्लेडी पुछाया चुका है सर्वोच नियाले के पहले मुख्य नयदीस वने थे दोस्तो हीरालाल जे कनिया इसके बाद question number 39 है कि भारत रतन से सम्मानित प्रथम ब्यक्ति कौन है दोस्तो भारत रतन से सम्मानित प्रथम ब्यक्ति थे चक्रवर्ती राजगोपालाचारी डॉक्टर एसराधा कृष्णन और सीवी रमन इन तीनों को 1954 में भारत रतन से सम्मानित किया गया था question number 40 है कि किसी उचनियाले की प्रथम महिला कौन थी तो देखिए आपर बनिती नयदिस नयमूर्थी लीला सेट इसके बाद अगला question है 41 number माउंड एवरेस्ट पर चड़ने वाली प्रथम महिला कौन है correct answer है दोस्तो भषंदरीपाल 42 number question है कि मर्नो परांद भारत रतन से समानित प्रथम व्यक्ति का नाम बताईए यानि कि मरने के बाद भारत रतन की से मिला था वो पहले व्यक्ति कौन थे तो इस question का correct answer है लाल बहादुर सास्त्री next question number 43 भारत में प्रथम उपग्रह कौन सा निर्मान हुआ था दोस्तो प्रथम भारती उपग्रह था आरे भट जिसका प्रचेपन 19 अपरेल 1975 इस्वी में किया गया था 44 number question है कि भारत देश की पहली महिला चिकित्सका का नाम क्या है दोस्तो भारत की पहली महिला चिकित्सक बनी थी कांदम बनी गांगुली इसके बाद अगला question है 45 number दो बार Mount Everest पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन है दोस्तो माउंट अबरिश्ट पर चढ़ने वाली दो बार प्रथम महिला बनी थी संतोस्यादव इसके बाद अगला question है 46 number पर प्रथम नयधीस जिस पर लोक सभा में महाव्योग चलाया गया था दोस्तो जश्टिस वी रामा स्वामी एक मात्र पहले ऐसे नयधीस है जिन पर लोक सभा में महाव्योग चलाया गया था और कव चलाया गया था तो 1993 में इसी के साथ दोस्तो first in India topics related जो आपके important 50 questions बनते थे उन सभी का solution मैंने आपको इस वीडियो में करा दिया है पलस इन topics related अभी तक जितने भी questions आपके exam में repeat हो चुके थे उनके वारे में मैंने आपको वीडियो में बता दिया जिससे कि आप सभी लोग important question को tick out कर लो दोस्तो अगर आप combined gk ebook पर सच करना चाहते हो तो आप मुझे whatsapp कर देना मैंने whatsapp number वीडियो के दे दिया है इसी तरह का ebook आपको share किया जागा जिसमें आपके topic wise सारे questions included होंगी अब दोस्तो static gk का जो हमारा अगला topic है national park वगरा वो मैं आपको कल morning के एक वीडियो में करवा दूँगा इसके अलाबा 2019 से लेकर 22 तक Air Force Y Group में अभी तक जितने भी math के questions आए हैं न उन सभी का solution भी मैं आपको इस वीडियो में sorry अगले वीडियो में करवाने वाला हूँ क्योंकि math के बहुत सारे questions ऐसे होते हैं जो की repeat होते हैं तो कल आप लोग सुबा में और evening में दो वीडियो का वेट करना दोनों ही वीडियो आपके exam के लिए बहुत जादा important रहने वाला है और अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो इसो like और share कर दे और जाने से पहले दोस्तों जितने भी नए कंडियेट इस चैनल से जुड़े हैं आप सभी लोग चैनल को जरू सब्सक्राइब कर ले क्योंकि defense exam से related जितने भी important जनकारिया होती है इस चैनल पर आपको सबसे पहले and authentic way में दिया जाता है मिलते हैं तो फिर से नेक्स वीडियो में तो तक के लिए जय हिंद जय भारत